श्रीलंका में मार्क्सवादी विचारधारा वाले अनुरा कुमारा दिसानायके को अब नया राष्ट्रपति चुन लिया गया है। देश के लोगों ने श्रीलंका में व्याप्त भ्रष्टाचार से लड़ने और कई संकटों से जूझ रहे देश को उभारने और उसके विकास करने के वादे पर भरोसा किया। आज अनुरा कुमारा दिसानायके राष्ट्रपति पद की शपथ लेंगे। बता दें कि इतिहास में पहली बार राष्ट्रपति चुनाव का फैसला दूसरे दौर की मतगणना से हुआ। इसमें वामपंथी अनुरा कुमारा विजेता घोषित किए गए। आइए जानते हैं कौन है अनुरा कुमारा जो श्रीलंका की कमान संभालने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि चुनाव परिणाम के मुताबिक राष्ट्रपति पद के लिए वामपंथी नेता अनुरा कुमारा दिसानायके 42.13% वोट के साथ की पहली पसंद बनकर उभरे हैं, जबकि निवर्तमान राष्ट्रपति रानिल विक्रमासिंघे तीसरे पायदान पर चले गए, उन्हें 17.27 वोट मिले। वहीं चुनाव में जीत हासिल करने के बाद दिसानायके ने अपनी इस जीत को जनता की जीत बताया है। आर्थिक संकट से जूझ रही श्रीलंका की जनता अनुरा कुमारा को एक मसीहा के तौर पर देख रही है। अनुरा ने गरीबों को ध्यान में रखकर नीति बनाने और टैक्स में राहत देने का वादा किया। चुनाव में कुल 75% मतदाताओं ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया और अपनी जीत के बाद दिसानायके ने राष्ट्रीय एकता का आह्वान किया और कहा कि सिंहली, तमिल, मुस्लिम और सभी श्रीलंकाई लोगों की एकता की एक नई शुरुआत का आधार है। बता दें कि अनुरा कुमारा दिसानायके का जन्म 24 नवंबर 1968 को एक छोटे से गांव गैलेवेला में मजदूर के घर हुआ। वो 4 साल की उम्र में केकीरावा चले गए, यहीं पर उनकी परवरिश हुई। दम्बूदगामा के गामिनी स्कूल से उन्होंने पढ़ाई शुरू की और बाद में उन्होंने दम्बूदगामा सेंट्रल कॉलेज में भी एडमिशन लिया। यहाँ पर वो पढ़ाई में नंबर 1 रहे। वो अपने स्कूल में यूनिवर्सिटी में एंट्री लेने वाले पहले छात्र बने। 80 के दशक में छात्र राजनीति में उनकी एंट्री हुई। 1987 से 1989 के दौरान सरकार के खिलाफ आंदोलन करते हुए दिसानायके जेवीपी में शामिल हुए और फिर उनको एक नई पहचान मिली। 1992 में दिसानायके ने कोलंबो के पास कैलानिया यूनिवर्सिटी में bachelor of science in agriculture में ग्रेजुएशन की और यहीं पर उन्होंने अपनी राजनीतिक पारी शुरू करने के लिए एक मंच भी तैयार कर लिया। 1995 में जब उन्होंने ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की तब श्रीलंका की राजनीति में उनका भविष्य भी साफ होने लगा था। बता दें कि 1998 के केंद्रीय प्रांतीय परिषद चुनावों में वो बतौर सीएम पद के उम्मीदवार के तौर पर चुनाव लड़े। हालांकि उनको हार मिली। दिसानायके के हौसले उस समय ज़्यादा बुलंद हो गए जब 2008 में उन्हें जेवीपी पार्लियामेंट्री ग्रुप का मुखिया नियुक्त किया गया।
और 2 साल बाद जेवीपी को फिर से चुनावी कामयाबी मिली और वो फिर से संसद के लिए चुने गए। बता दें कि 2022 के विरोध प्रदर्शनों ने गोटाबाया राजपक्षे शासन को उखाड़ फेंका। उस दौरान कितना हंगामा मचा, कितना बवाल मचा, ये सभी चैनलों में देखा, सारे देश की जनता ने देखा। इस प्रदर्शन में ही जेवीपी काफी आगे बढ़ गई। राजपक्षे परिवार अर्थव्यवस्था ना संभाल पाने की वजह से दबता चला गया। पहले इस परिवार का काफी दबदबा माना जाता था, लेकिन उसके बाद इसका नामो निशान नहीं रहा। जाहिर है कि उस दौरान जेवीपी काफी उभर गया और उसका नतीजा ये निकला कि आज दिसानायके श्रीलंका के नए राष्ट्रपति चुन लिए गए हैं। जाहिर है कि इस चुनाव में 39 प्रत्याशी किस्मत आजमा रहे थे। चुनाव आयोग के अध्यक्ष RMAL Ratnayake के मुताबिक दिसानायके व प्रेमदासा ने राष्ट्रपति के चुनाव में ज्यादा मत हासिल किए, लेकिन उनमें से कोई भी 50% मतों के जादुई आंकड़े को पार नहीं कर सका, इसलिए मतों की दूसरी वरीयता की गणना की गई। निवर्तमान राष्ट्रपति विक्रमसिंघे पहले दौर में दौड़ से बाहर हो गए क्योंकि वो ज्यादा मत हासिल नहीं कर सके। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।